दोस्तों स्वागत है आप सब लोगों का इस चैनल के एक और नए वीडियो में। इस वीडियो की शुरुआत में आप सब लोगों से अपील करना चाहता हूं कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो नीचे दिए हुए सब्सक्राइब के बटन को जरूर दबाएं, साथ ही उस बेल आइकन को जरूर दबाएं जिससे कि मेरी हर लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंच पाए बिना किसी देरी के। आइए घुसते हैं इस वीडियो के अंदर। सबसे पहले आपको बताना चाहता हूं कि हमारे देश के प्रधानमंत्री यानी कि पीएम मोदी जो है वो ग्लासगो गए हुए हैं कॉप छब्बीस नाम के इवेंट में हिस्सा लेने के लिए, उसमें पार्टिसिपेट करने के लिए। सबसे पहली बात क्या है कॉप छब्बीस, इसका फुल फॉर्म क्या है? कॉप छब्बीस का फुल फॉर्म है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज छब्बीस। लेकिन नरेंद्र मोदी जी जो हैं ग्लासगो जाकर बहुत दुखी हैं, बहुत निराश है, उनका दिल पूरी तरीके से टूट चुका है। ऐसा लग रहा है कि इस टाइम पर वो एक कोने में बैठकर ग्लासगो में रो रहे होंगे। क्यों रो रहे होंगे? दो रीजंस हैं। पहला रीजन, वो गोदी मीडिया जो हर जगह मोदी के पीछे पीछे चला जाता है, अमेरिका भी उनके पीछे पीछे चला गया और बेइज्जती करा के वापस भी आ गया, वो गोदी मीडिया यहां पर ग्लासगो में मोदी को कवर करने पहुंचा ही नहीं, पनौती लग चुकी पूरी तरीके से। दूसरा रीजन क्या है मोदी के दुखी होने का, निराश होने का, कि वो अंधभक्त जो हर टाइम पर सुबह दोपहर रात मोदी मोदी करते रहते हैं, मोदी के गुणगान गाते हैं, इनफैक्ट बार बार ये भी कहते हैं कि मोदी ने हमारे देश का नाम पूरे वर्ल्ड में रोशन कर दिया है, वो मोदी के बारे में बात करके राजी नहीं है। आर्यन खान के बारे में बात कर रहे हैं, पटाखों के बारे में बात कर रहे हैं, हर चीज के बारे में बात कर रहे हैं, लेकिन मोदी के बारे में यहाँ कोई बात नहीं कर रहा। इसलिए मोदी जी का जो दिल है ना वो पूरी तरीके से टूट चुका है। ऐसा लग रहा है मोदी जी बाथरूम के कोने में बैठकर ग्लासगो में इस टाइम पर रो रहे होंगे। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि मोदी जी ग्लासगो गए हैं तो शायद वहां जाकर हमारे देश का नाम रोशन कर दिया होगा, हमारे देश का जो सर है पूरी तरीके से ऊंचा कर दिया होगा, क्या खाक रोशन कर दिया है। दिखाना चाहूंगा आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर कैसी कैसी फोटोज निकल कर आ रही है, क्या क्या तस्वीरें निकल कर आ रही हैं। सबसे पहली ये तस्वीर अपनी स्क्रीन पर देखिए, जिसके बाद हमारी इंटरनेशनल फजीहत हो चुकी है। ये तस्वीर जहां पर हमारे देश के प्रधानमंत्री यानी कि मोदी जी यू एन के सेक्रेटरी जनरल को झप्पी मारने का काम कर रहे हैं, और कैसी अजीब सी झप्पी मार रहे हैं यार ये। यहां पर यू एन के जो सेक्रेटरी जनरल हैं वो पूरी तरीके से अनकंफर्टेबल हो जाते हैं। फोटो में आपको दिख रहा होगा कितनी अजीब किस्म की झप्पी है, झप्पी एक्सपर्ट ने अजीब सी झप्पी मारी है यहां पर। इसके बारे में पूरे वर्ल्ड में क्या बात हो रही है ये भी आपको दिखाता हूं। नाक कटवा दी भाई साहब इस आदमी ने। जरा देखो डेली मेल ने क्या लिखा है। डेली मेल ने लिखा है कि temperatures rising, awkward moment, India's P M Narendra Modi gets a little too close for comfort as he gives U N Secretary General Antonio Guterres a big hug at COP twenty-six. अब भाई साहब ये अंधभक्तों को बता देता हूं, ये गुतरेज हैं, इनका नाम गुरतेज नहीं है। कल को तुम बोलने लग जाओ कि ये भी गुरतेज भाई साहब हैं कोई, तो ये गुटरेज जी हैं, ये यू एन के सेक्रेटरी जनरल हैं, और मोदी जी ने इनको ऐसी झप्पी दी है कि पूरा वर्ल्ड देखता रह गया और इसकी मजाक उड़ाने का काम कर रहे हैं। इस आर्टिकल में क्या छपा है ये भी आपको दिखाना चाहता हूं, और अनदर लेवल की बेइज्जती हो चुकी है यहां पर हमारी। इस आर्टिकल में तीन लाइनें छपी हैं ब्रीफ में, उन लाइनों में क्या लिखा है जरा देख लीजिए अपनी स्क्रीन के ऊपर। The Indian P M was pictured trying to get cozy, पहली लाइन में लिखा गया है। दूसरी फोटो दूसरी लाइन में लिखा गया है maskless Modi Has been pictured getting close to several leaders. Maskless Modi, बेइज्जती पे बेइज्जती। तीसरी बेइज्जती सुन लो, Guterres looked visibly uncomfortable. ये है हमारे देश की इंटर्नैशनल फजीहत। किसकी वजह से? आपकी स्क्रीन पर दिख ही रहा होगा उस आदमी की शक्ल जिसकी वजह से ऐसा हो रहा है। अब आपको दिखाना चाहता हूं कि आखिरकार जहां पर ये बातें बोली जा रही हैं, मोदी जी गए कहां हैं? मोदी जी गए हुए हैं इस टाइम पर यू एन के क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस में। मैं भक्तों से पूछना चाहता हूं सबसे पहले कि यार मोदी जी तो कहते थे कि क्लाइमेट चेंज कुछ होता ही नहीं है, ग्लोबल वार्मिंग कुछ होती ही नहीं है। आपको याद है वो वीडियो? जरा पहले इस वीडियो को देखिए, उसके बाद आगे बात करेंगे।
तो सर्दियों में आप देखेंगे तो अक्सर कहते हैं कि पिछली बार से इस बार सर्दी ज़्यादा है, ऐसा कहते हैं ना। एक्चुअली सर्दी ज़्यादा नहीं है, उनकी उम्र बढ़ने के कारण उनकी सहने की शक्ति कम हो गई है। वैसे ही ये क्लाइमेट चेंज नहीं हुआ है, हम चेंज हो गए हैं।
तो देखा आपने आखिरकार किस तरीके से मोदी जी कहते थे कि क्लाइमेट चेंज कुछ नहीं होता, ग्लोबल वार्मिंग कुछ नहीं होती। भक्तों आखिरकार ये बताओ कि वो आदमी जो क्लाइमेट चेंज को मानता ही नहीं है, वो आखिरकार आज की डेट में क्लाइमेट चेंज के ऊपर भाषण क्यों दे रहा है भाई? अब आगे बढ़ के आपको दिखाना चाहता हूं, नरेंद्र मोदी ने वहां पर जाके एक स्टेटमेंट दिया। स्टेटमेंट दिया क्या, सबसे पहले इसको देख लीजिए, उसके बाद बताऊंगा कि इसके बाद भक्त क्या बोल रहे हैं। जरा स्टेटमेंट को देखिए। स्टेटमेंट में कहा गया कि India will reach net zero emissions by twenty seventy. और ये स्टेटमेंट देखने के बाद जो भक्त हैं सबसे पहले वो यही बोल रहे हैं, पता नहीं जी कौन सा नशा करता है। वो देश जहां पर हर साल पटाखों के लिए लड़ाइयां होती हैं, मोदी जी के अंधभक्त छाती पीट पीट कर ये बात बोलते हैं कि हम पटाखे यहीं फोड़ेंगे, पटाखे यहीं फोड़ेंगे, उस देश का प्रधानमंत्री जीरो एमिशन की बातें कर रहा है। क्या बेवकूफी वाली बात है भाई। इसके अलावा एक वीडियो आपको और दिखाना चाहता हूं, जब मोदी जी के अंधभक्तों ने उनको पूरी तरीके से निराश कर दिया तो उन्होंने ग्लासगो जाकर कुछ अंधभक्तों को भाड़े पर खरीदने का काम कर लिया और अपने नाम के नारे भी लगवाए। जरा देखो इस वीडियो को, उसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट बात मुझे आपको बतानी है। अब इस भीड़ में कुछ लोग बोल रहे हैं कि मोदी देश का गहना है, मोदी देश का गहना है। कौन बोल रहा है? कौन बोल रहा है मोदी देश का गहना है? मत बोलो प्लीज, मत बोलो, क्योंकि अगर निर्मला ताई ने सुन लिया ना तो इसको भी बेच देगी पूरी तरीके से। इसी के अलावा कुछ और तस्वीरें भी हमारे सामने निकल कर आई, आपके स्क्रीन पर रखना चाहता हूं। हमारे देश के किसानों की तस्वीर जरा देखिए। किसान एकता मोर्चा ने ट्वीट करने का काम किया और लिखा कि Indian diaspora and supporters of farmers movement protesting in Glasgow ahead of Prime Minister Narendra Modi's visit to COP twenty-six Glasgow. Indian farmers are demanding provisions and incentive for crop diversification and eco-friendly agriculture but Indian government is suppressing them. यानी कि इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे ये बात भी साथ साथ हमारे देश के किसान रख रहे हैं कि आखिरकार हमारे देश के प्रधानमंत्री हमारे देश के किसानों को किस तरीके से दबाने का काम कर रहे हैं। इन फोटोज को जरा फुल स्क्रीन करके दिखाइए एडिटर साहब, मैं चाहता हूं कि देश की जनता देखे कि आखिरकार ग्लासगो में मोदी की किस तरीके से फजीहत हुई है। देखिए जरा अपनी स्क्रीन के ऊपर कि किस तरीके से किसान महिलाएं प्रोटेस्ट करने का काम कर रही हैं, किस तरीके से वहां पर नौजवान भी इकट्ठे हुए हैं। आपकी स्क्रीन पर आपको इस टाइम पर दिख रहा होगा। अब जहां पर एक तरफ किसान मोदी को क्रिटिसाइज करने का काम कर रहे हैं इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म के ऊपर, वहीं दूसरी तरफ हमारे देश में भी नरेंद्र मोदी को एक वार्निंग देकर रख दी है किसानों ने। क्या है ये वार्निंग, आपकी स्क्रीन पर रखना चाहता हूं। इस खबर को देखिए, न्यूज चौबीस की खबर है। किसान नेता गुरनाम सिंह चढ़ूनी की चेतावनी है, अगर सरकार ने किसानों को हटाने की कोशिश करी तो अब की बार दिवाली जो है वो पीएम के घर पे मनाई जाएगी। इसके बाद भक्त ये सोच रहे हैं कि आखिरकार घर पे दिवाली मनाने का मतलब क्या होता है, मोदी जी फूलझड़ी है क्या? इसी के साथ आपको एक वीडियो दिखाना चाहता हूं जहां पर गुरनाम सिंह चढ़ूनी जी जो है वो पीएम मोदी को एक वार्निंग देते हुए नजर आ रहे हैं।
साथियों नमस्कार। साथियों, सरकार कई दिन से बॉर्डर खोलने की तैयारी कर रही है और लोगों में भी बड़ी अफरा तफरी है। चर्चा चल रही है कि दिवाली से पहले सड़कें खाली करा देगी सरकार। हम सरकार को चेतावनी देना चाहते हैं कि किसी भुलेखे में, किसी भूल में, किसी गलती में मत रहे। और आपको भी कहते हैं आप भी तैयारी करिए। अगर सरकार ने सड़कें खाली करवाने की कोशिश की तो फिर इस बार की।
अब जहां पर प्रधानमंत्री modi zero emission की बात करते हैं, वहीं पर मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि मोदी जी आखिरकार आपका जीरो एमिशंस के लिए प्लान क्या है। सबसे पहले आप जीरो एमिशन की बात करते हैं, वहीं दूसरी तरफ आप देश के जो लोग हैं उनको हिंदू मुस्लिम में डिवाइड कर चुके हैं। आपको दिखाना चाहूंगा एक वीडियो जहां पर आपको दिखेगा कि आखिरकार जहां पर मोदी जी ग्लासगो में बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं जीरो एमिशन की, वहीं पर दूसरी तरफ उनके जो लोग हैं, उनके कट्टर अंधभक्त जो हैं वो आखिरकार हमारे देश में किस टाइप का काम कर रहे हैं। जरा देखिए इस वीडियो को।
आईडी दिखा रहा हूँ। लाया नहीं, लेकिन पर्स नहीं लाया, फोन में है।
नहीं नहीं, आईडी दिखा दो, फोन में है, दिखा दो। तुम भी आईडी दिखाओ, चलो सब आईडी दिखा रहे हैं। आईडी बताओ अपना भैया, चलो दिखाओ।
किस लिए फिर भी आप बताइए तो सही।
दिखा दो, क्या पता कुछ काम हो गया होगा।
किस लिए देखना गांव में कौन कौन आ रहा है।
देख लो, कोई बात नहीं है।
कुछ काम नहीं हो गया यहाँ आईडी बहुत जरूरी होगी है प्रूफ।
अब आईडी दिखाओ, अपने सब आईडियां दिखाओ।
यहाँ पे आप रामपुरा जानकी सेतु करते हो ना, तो
चलो लाओ भैया आईडी।
अच्छा अच्छा, नहीं मैं तो आपको पता आता रहता हूँ, ऐसे कुछ नहीं है।
आईडी प्रूफ बहुत जरूरी चाहिए यहाँ पर। नहीं नहीं, मैंने तो खैर नहीं देखा, जिन जिन्होंने देखा वो बोलेंगे कि आते रहते हैं, ठीक है ना। जानकी सेतु आप जैसे भी वो करो ना, वहां पर आईडी चेकिंग होगी।
हमारी तो यहाँ थाने में भी है।
हाँ थाने में होगी, कोई नहीं,
कोई भी हो, इस गली में हो, कहीं भी हो ना, एंट्री करेगा तो आईडी दिखा दो।
चलो।
पहली बात तो आपकी चेकिंग वहीं हो जानी चाहिए।
ये मेरे पास आई
दिखाओ दिखाओ, नहीं तो इस गांव में नहीं आना है।
लो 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 लो,
क्या नाम है आपका भैया?
ये आप देखो ना,
नईम। चलिए अब इस गांव में दोबारा ना दिखियो, चलो
फोटो ले लेते।
हो गई, अब इस गांव में दोबारा नहीं दिखना है। आपका नाम बताओ भैया।
शिवम।
अच्छा, हाथ कलाई दिखाओ। ठीक है चल जा।
जाऊँ तुम्हें कंबल दे दूँ एक?
नहीं गाड़ी हाँको आगे,
एक दुकान से सामान,
बिल्कुल नहीं आएगा। चलो मैं मना कर रही हूं, चलो गाड़ी हाँको।
दुकान से सामान ले।
रोज रोज का क्या मतलब है यहाँ पर देखो ना,
इस गांव में अब के बाद दिखना नहीं है।
एक कंबल तो दे दूँ मैडम?
कश्मीर में I D दिखा के मार रहे हैं, हम I D देके खरीदेंगे नहीं। चलो
आईडी आ गई इनकी।
ये है ना बच गया तू आज,
जी।
हाँ।
दोबारा I D लेके आई हो।
मुसलमान समझा था क्या?
जय श्री राम बोल पहले,
इसमें बोलने वाली क्या बात है, मन में है जय श्री राम।
बस बोल दे, बस बस इतना ही है बेटे, ठीक है।
हाँ जी, कोई ऐसा।
अब मोदी जी जहां पर आपने एक तरफ हिंदू मुसलमान में तो बांट ही दिया है, वहीं दूसरी तरफ आपके अंधभक्त अजीब अजीब तरीके के सपने देख रहे हैं, कह रहे हैं ऑस्ट्रेलिया ये ऑस्ट्रेलिया नहीं है अस्त्रालय है। जरा मोदी जी अपने अंधभक्तों को संभालो। आज ये कह रहे हैं ऑस्ट्रेलिया नहीं अस्त्रालय, कल ये बोलेंगे लंदन नहीं कुछ और है। अब आप खुद समझ लो मैं क्या कहना चाह रहा हूं। इन अंधभक्तों को प्लीज संभालो मोदी जी। और जीरो एमिशंस वाले मोदी जी के लिए एक खबर रखना चाहता हूं आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर, जरा इस खबर को देखिए। जहां मोदी जी जीरो एमिशंस की बातें कर रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ उनके नेता किस टाइप के जंजाल में फंसे हुए हैं, जरा देखिए इस खबर को। बी बी सी हिंदी की खबर है, भारत की हार पाकिस्तान की जीत पर जश्न मनाने वाले लोगों की नागरिकता खत्म हो जानी चाहिए, बोले बी जे पी के नेता। जहां पर एक तरफ मोदी जी ग्लासगो में बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, फ्यूचरिस्टिक बातें कर रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ उनके अपने नेता ऐसी बातें बोल रहे हैं। और ये बातें आखिरकार किसने सिखाई हैं? मोदी जी ने तो सिखाई हैं।
उनका सुख है मेरा सुख है, उनका दुख है मेरा दुख है।
मोदी जी मेरे हिसाब से आपको ग्लासगो जैसी जगह पर जाके ऐसा ढोंग बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। आपको अपने रियल नैरेटिव को वहां पर सामने रखना चाहिए, क्लियरली बताना चाहिए कि हम सिर्फ हिंदू और मुसलमान पे इलेक्शन लड़ना चाहते हैं और वही हमारी प्रायोरिटी है, बाकी चीजें गई तेल लेने। इसी के साथ दोस्तों इस वीडियो को खत्म करना चाहूंगा, जहां पर ग्लासगो के बारे में गोदी मीडिया बात नहीं कर रही, मोदी जी की फजीहत को दिखाने का काम नहीं कर रही, उन सब चीजों को पैकेज बनाकर आपके सामने रखना चाहता था। आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई हो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो नीचे दिए हुए सुपर thanks के बटन को दबाकर आप हमारे चैनल को और ज्यादा मजबूत बना सकते हैं। ज्वाइन के बटन को दबा सकते हैं। अगर ज्वाइन का बटन ना दिखे तो डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन का लिंक है, वहां जाकर भी क्लिक कर सकते हैं और हमारे चैनल को और मजबूती देने का काम कर सकते हैं। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, मुलाकात होगी आप सब लोगों से अगली वीडियो में।